हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Ramgarh Tech में। दोस्तों आज का बहाली का अपडेट जो मैं बताने वाला हूं डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक और पंचायत लेवल पर आई है। तो जैसा कि आप थंबनेल में देखकर जान ही गए होंगे कि कहां से ये भर्ती का अपडेट निकाला गया। दरअसल दोस्तों बात यह है कि एक सब्सक्राइबर ने मुझे इसका एडवर्टाइजमेंट मेरे व्हाट्सअप में भेजा है और मुझसे कहा है कि सर ये क्या बहाली है, कहाँ से निकल कर आई, ये फेक है या रियल है। तो आज हम इसको इसी का अपडेट आपको बताएंगे। ये बहाली कहाँ से निकाला गया है, आप इसका छानबीन करें और इसका एक वीडियो बनाइए। तो मैं यही अपडेट लेके आया हूँ आपके लिए। आज के इस वीडियो में आपको पूरा डाउट क्लियर यहाँ पर कर दूंगा कि ये बहाली कहाँ से निकाला गया है, ये बहाली फेक है या रियल है या फिर आपका सरकारी है या प्राइवेट है, तो क्या खबर निकाला गया है। आज के इस वीडियो में आपका पूरा डाउट क्लियर करने वाला हूं। बस आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आप इस फॉर्म को भरना चाहते हैं या फिर आप इसमें इंटरेस्टेड है या आप जानना चाहते हैं ये रियल फॉर्म है या फेक फॉर्म है, तो आज के इस वीडियो में आप पूरा अंत तक बने रहे। मैं आखिरी तक यहाँ पर इसका अपडेट बताऊंगा और आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा कि ये बहाली कहाँ से निकाला गया है, इसका क्या नियम बनाया गया है और इसे किस तरह से भरना है, या फिर ये प्राइवेट है या सरकारी या फिर फेक न्यूज़ है। तो पूरा डिटेल में आज के इस वीडियो में पूरा अपडेट हम आपको देंगे। बस आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिए। तो चलिए क्या खबर निकला पूरा डिटेल में देख लेते हैं। तो बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये बहाली का अपडेट जो निकाला गया है संस्कार सोशल डेवलपमेंट फाउंडेशन की तरफ से इसका अपडेट निकाला गया है। तो इसका एडवर्टाइजमेंट जो है पेपर में भी दिया गया था। चलिए मैं आपको पेपर दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं आपके सामने ये पेपर का टुकड़ा आपको दिख रहा होगा। तो ये अपडेट जो है पेपर में भी निकाला गया था, लेकिन इसका तिथि पता नहीं चल पा रहा कि कौन से डेट के पेपर में निकाला गया या फिर कौन से पेपर में निकाला गया। इसका एडवर्टाइजमेंट पूरा निकल कर नहीं आ रहा है। तो इसके लिए मैं क्या करा, मैं इसके लिए सबसे पहले मैं इसके वेबसाइट में चला गया। तो देखिए आपके सामने इसका वेबसाइट दिख रहा होगा W W W dot S S D F dot co dot in. तो इस वेबसाइट में मैं गया तो यहाँ पर मुझे कुछ देखने को मिला। तो चलिए हम आपको इसके वेबसाइट में ले चलते हैं और वहाँ पर आपको पूरा अपडेट हम आपको दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका वेबसाइट आपके सामने खुल चुका है। इसका यूआरएल आपको दिख रहा होगा ऊपर में लेफ्ट साइड में। तो देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा H T T P S S S D F dot co dot in. तो ये इसका वेबसाइट है। और देखिए जब इसका वेबसाइट को आप ओपन कर लेंगे तो आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। पहला जो यहाँ पर लिखा हुआ है एजुकेशन, दूसरा स्किल डेवलपमेंट और तीसरा एम्प्लॉयमेंट।
तो ये तीन आपको एडवर्टाइजमेंट देखने को मिल जाएगा। ये तीन ऑप्शन यहाँ पर बनाए गए हैं और बीच में आपको संस्कार सोशल डेवलपमेंट फाउंडेशन यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ रहा है। और उसके अलावा देखिए यहाँ पर आपको डोनेट करने का कुछ ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है और आप यहाँ पर साइड में स्क्रॉल करेंगे तो आपको कुछ और ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा, जैसे कि कैरियर हो गया, इसमें आपको जॉब का अपडेट मिलेगा, अबाउट हो गया, कॉन्टैक्ट हो गया, आप इस वेबसाइट के डेवलपर से बात कर सकते हैं, वहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, ब्लॉग हो गया और होम हो गया। तो होम में आपको पूरा एडवर्टाइजमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो चलिए हम इसका एडवर्टाइजमेंट आपको दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो इसका एडवर्टाइजमेंट निकाला गया, जब इसको आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको पूरा इस वेबसाइट का जो कस्टमाइजेशन किया हुआ वो आपको देखने को मिलेगा। तो ये इसका कस्टमाइजेशन किया हुआ है, तो ये आपका डिज़ाइन जो कस्टमाइज किया गया वो आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद नीचे में जब आएंगे तो देखिए आपको नोटिस बोर्ड यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जो कि आपका जो पेपर कटिंग में जो छापा गया है एडवर्टाइजमेंट, जो जॉब का बहाली का डिस्ट्रिक्ट ब्लॉक और पंचायत लेवल में बहाली का अपडेट यहाँ पर निकाला गया है, तो आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको एडवर्टाइजमेंट देखने को मिल जाएगा। उसके नीचे में जब आप जाएंगे तो यहाँ पर कुछ और एडवर्टाइजमेंट देखने को मिलेगा। देखिए साइन अप करने के लिए यहाँ पर ईमेल आईडी डालने के लिए बोल रहा है। अगर आप ईमेल आईडी डालेंगे तो इस वेबसाइट में कोई भी ऐसा अपडेट आएगा तो आपके ईमेल आईडी में आपको सूचना मिलेगा। उसके बाद नीचे में जब आप चले आएंगे तो देखिए यहाँ पर आपको फॉर्म का फुल एडवर्टाइजमेंट मिलेगा। तो ये आपका इंग्लिश में है और ये आपका हिंदी में है। उसके बाद यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म इंग्लिश में है और एप्लीकेशन फॉर्म हिंदी में है। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में इसे प्रोवाइड किया गया है। तो चलिए सबसे पहले हम आपको इसका एडवर्टाइजमेंट दिखा देते हैं। तो हम इसके लिए क्या करेंगे, इस पे क्लिक कर देंगे। तो हम इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने एक पीडीएफ फाइल जो है ओपन हो जाएगा। तो देख सकते हैं आपके सामने इसका फाइल ओपन हो चुका है और इसका बहाली का अपडेट जो यहाँ पर बताया गया है, दोस्तों मैं बता दूँ ये बहाली का अपडेट ना तो आप फेक बोल सकते हैं ना तो आप यहाँ पर रियल बोल सकते हैं, क्योंकि ये बहाली में जो बताया गया है प्राइवेट बहाली बताया जा रहा है, ये सरकारी जॉब नहीं है। यहाँ पर आप नीचे में स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए नोट यहाँ पर आपको कुछ देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर क्या लिखा हुआ आप इसको पढ़िए ध्यान से। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ this is not government job, S S D F hiring for education skill development job oriented training self employ. तो यहाँ पर जो आपको अपडेट निकाला गया इसमें बताया गया कि ये गवर्नमेंट जॉब नहीं है, ये गवर्नमेंट जॉब नहीं है। Hiring of education skill development job oriented training, यहाँ पर आपको कुछ ट्रेनिंग के लिए यहाँ पर एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है और उसके लिए यहाँ पर ट्रेनिंग का यहाँ पर आपको एम्प्लॉयमेंट ट्रेनिंग का एडवर्टाइजमेंट यहाँ पर निकाल दिया गया, जो कि e digital service and other project के लिए यूज किया जाएगा। तो यहाँ पर इसका अपडेट निजी ई डिजिटल सर्विस के लिए आपको प्रोजेक्ट में काम लाने के लिए यहाँ पर बहाली का अपडेट निकाला गया। और यहाँ पर देखिए आपको हेल्पलाइन नंबर भी प्रोवाइड किया गया। तो अगर आपको लगता है ये बहाली फेक है या फिर गलत है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं तीन नंबर यहाँ पर दिया गया, तो इस नंबर पर आप कॉल करके भी पूछ सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आपको ईमेल आईडी देखने को मिल जाएगा और आपका वेबसाइट का लिंक भी यहाँ पर दिया हुआ है। तो ये आपका कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, तो आप यहाँ पर संपर्क करके पूछ सकते हैं। तो चलिए अब हम आपको इसका पूरा अपडेट देंगे कि कौन से पद पर कितना बहाली निकाला गया और फॉर्म को किस तरह से भरना है। अगर आपका इतना में डाउट क्लियर हो गया होगा तो आप नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हैं आखिर ये बहाली गलत है या सही है। अगर आप भरना चाहते हैं तो पहले आप इस नंबरों में कांटेक्ट कर लीजिए। मैं आपको फिर से बता देता हूँ, इस नंबर में आप कांटेक्ट कर लीजिए, उसके बाद ही आप इस फॉर्म को अप्लाई कीजिए। और नीचे कमेंट बॉक्स में आप पहले कमेंट करके बताइए कि ये आपको फेक लगता है या रियल लगता है। तो आप कौन से ज़िला से है, अपना नाम और ज़िला का नाम और सही है या गलत है वो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए हम आपको पूरा अपडेट बता देते हैं वन बाय वन इस फॉर्म को भरने के लिए क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट की ज़रूरत है। तो मैं बता दूं, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है संस्कार सोशल डेवलपमेंट फाउंडेशन की तरफ से ये बहाली का अपडेट निकाला गया, जिसमें देखिए क्या लिखा हुआ, जिला कार्यक्रम नियंत्रण, ब्लॉक कार्यक्रम प्रबंधक और मल्टीटास्किंग स्टाफ सर्वेक्षण के पद के लिए झारखंड राज्य के नागरिक से आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। तो यहाँ पर तीन बहाली का अपडेट निकाला गया। पहला क्या लिखा हुआ है, नियंत्रण ब्लॉक कार्यक्रम, दूसरा यहाँ पर लिखा हुआ है प्रबंधक मल्टीटास्किंग और तीसरा सर्वेक्षण के पद के लिए बहाली का अपडेट यहाँ पर निकाला गया। और देखिए पदों की संख्या मैं बता दूं, जिला कार्यक्रम के लिए अगर आप भरना चाहते हैं तो 24 पद यहाँ पर निकाला गया जो कि जिला स्तर पर है। उसके बाद ब्लॉक स्तर पर यहाँ पर देखिए ब्लॉक कार्यक्रम प्रबंधक ब्लॉक स्तर के लिए एक सौ उनासी पद यहाँ पर बनाया गया। और एमटीएस सर्वेक्षण पंचायत स्तर के लिए अगर आप फॉर्म को भरेंगे तो सत्रह सौ उनासी पद यहाँ पर निकाला गया। और देखिए महत्वपूर्ण तिथि की बात कर ले तो यहाँ पर जो आवेदन जमा करने का अंतिम तिथि यहाँ पर निकल कर आता है तीस ग्यारह दो हज़ार अठारह। और परीक्षा के लिए बुलावा पत्र यहाँ पर आपको जो दिया जाएगा दिसंबर में, आपको दिसंबर महीना में दिया जाएगा और परीक्षा का डेट भी यहाँ पर दिसंबर बताया गया। और शैक्षणिक योग्यता की बात कर ले तो जिला कार्यक्रम नियंत्रण के लिए अगर आप फॉर्म को भरते हैं तो यहाँ पर देखिए स्नातकोत्तर कोई भी स्ट्रीम कोई भी सब्जेक्ट के साथ और मूल कंप्यूटर का ज्ञान आपका होना जरूरी है, तभी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे। उसके बाद देखिए ब्लॉक कार्यक्रम प्रबंधक के लिए अगर फॉर्म को भरते हैं तो आपको ग्रेजुएशन पास मांगा गया है कोई भी सब्जेक्ट के साथ और आपका कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए। उसके बाद देखिए एमटीएस के लिए अगर आप फॉर्म को भरते हैं तो 10वीं या 12वीं पास आपका होना चाहिए। उसके अलावा आपका हिंदी और अंग्रेजी लेखन ज्ञान आपका होना चाहिए, तभी आप फॉर्म को भर सकेंगे। आयु सीमा की बात कर ले तो जिला कार्यक्रम नियंत्रण के लिए 22 साल से 45 साल मांगा गया है। ब्लॉक कार्यक्रम प्रबंधक के लिए यहाँ पर 21 से 40 मांगा गया है और एमटीएस सर्वेक्षण के लिए यहाँ पर 18 से 40 वर्ष बताया गया है। और आरक्षण का जो लाभ यहाँ पर आपको मिलने वाला है, आरक्षण देखिए जनरल के लिए 50% है, अनुसूचित जनजाति के लिए 27, अनुसूचित जाति के लिए 10 और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 13 यहाँ पर आपको आरक्षण दिया जाएगा। वेतन की बात कर ले तो यहाँ पर देखिए जिला कार्यक्रम नियंत्रण के लिए बीस हज़ार चार सौ से पच्चीस हज़ार चार सौ रुपये प्रति महीना मिलेगा। ब्लॉक कार्यक्रम प्रबंधक के लिए पंद्रह हज़ार छः सौ से सत्रह हज़ार छः सौ रुपया आपको दिया जाना है। और एटीएम सर्वेक्षक के लिए यहाँ पर बिरासी सौ से तेरह हज़ार दो सौ रुपये प्रति महीना आपको इसमें देना पड़ेगा। आवेदन शुल्क की बात कर ले तो देखिए आवेदन शुल्क यहाँ पर बनाया गया, अनुसूचित जाति जनजाति को पाँच सौ रुपये लगेगा और अन्य सभी लोगों को आठ सौ रुपये यहाँ पर आवेदन फीस लगने वाला है। और देखिए परीक्षा का पैटर्न भी यहाँ पर बना दिया गया है। तो समान ज्ञान का आपका प्रश्न पंद्रह होगा, विचार पंद्रह होगा, समान अंग्रेजी पंद्रह होगा और गणित आपका दस होगा। तो एक घंटा का यहाँ पर एग्जामिनेशन होगा। इस प्रकार से आपका सिलेक्शन होगा। और देखिए क्या लिखा हुआ, नोट एमटीएस सर्वेक्षण पोस्ट के लिए केवल साक्षात्कार। तो अगर आप एमटीएस के लिए भर रहे हैं तो आपके लिए कुछ नियम बनाया गया। तो क्या नियम बनाया गया चलिए हम आपको बता देते हैं। एक नंबर में क्या लिखा हुआ, आवेदन करने से पहले सुनिश्चित कर ले कि वे पद के लिए योग्य मापदंडों को पूरा करते हैं। दूसरा नंबर में क्या लिखा हुआ, आवेदन को एसएसडीएफ के अधिकारी वेबसाइट S S D F dot co के माध्यम से आवेदन पत्र डाउनलोड कर आवेदन करें। तीसरा नंबर में क्या लिखा हुआ है, एसएसडीएफ भर्ती प्रक्रिया फॉर्म भरने का तारीख, परीक्षा तिथि, परीक्षा केंद्र और रिक्ति की संख्या में वृद्धि को कमी बदलने का अधिकार सुरक्षित रखता है। तो यहाँ पर रिक्ति को कम बेसी करने का अधिकार यह वेबसाइट रखता है। और उसके बाद देखिए संलग्न क्या आपका डॉक्यूमेंट वगैरह लगेगा वो आपको बता दें। उच्च शिक्षा की मार्कशीट जेरोक्स प्रतिलिपि आपको मांगा गया, किसी भी आईडी सबूत की जेरोक्स कॉपी, आईडी मतदाता आईडी आदि आपको लगेगा। चालीस रुपये का डाक टिकट के साथ एक स्वपता लिफाफा हुआ चिपका हुआ होना चाहिए। उसके बाद क्या लिखा हुआ, दो पासपोर्ट साइज आकार फोटो। उसके बाद संस्कार सोशल डेवलपमेंट फाउंडेशन के पक्ष के आवेदन शुल्क की मांग ड्राफ्ट यहाँ पर आपको बनाकर देना पड़ेगा। तो आपको ड्राफ्ट बनाकर देना होगा जिसका नाम होगा संस्कार सोशल डेवलपमेंट फाउंडेशन। तो इस नाम से आपको ड्राफ्ट बनाना होगा। तो इस प्रकार से आवेदन बनाया गया। और क्या लिखा हुआ, तीस नवंबर दो हज़ार अठारह तक पंजीकृत या स्पीड पोस्ट द्वारा विवरण भरने के बाद आवेदन पत्र भेजे, साथ ही साथ स्वयं पता लिफाफा प्रत्येक लिफाफे पर चालीस रुपया का डाक टिकट नीचे दिए गए पते पर भेजे। तो इस एड्रेस पर आपको पोस्ट करना होगा जिसमें चालीस रुपया का डाक टिकट और आपका जो फीस लगने वाला है वो आपका डिमांड ड्राफ्ट बैंक के द्वारा बनाकर आपको इस नाम के माध्यम से भेजना पड़ेगा। और इसका एड्रेस जो होगा संस्कार सोशल डेवलपमेंट फाउंडेशन, जोजो नगर, नया टोली, इनफ्रॉन संस्कार वर्ल्ड एकेडमी, सिमालिया, रातू, रांची। तो यहाँ पर इसका एड्रेस बताया गया। आप चाहे तो इसके एड्रेस पर जाकर कंफर्म कर लीजिए। अगर आप रांची में रहते हैं तो यहाँ पर जाकर पूरा डिटेल में चेक कर सकते हैं, या फिर आप मोबाइल नंबर इनका जो दिया गया है उस पर आप कॉल कर सकते हैं। रांची कार्यालय में आवेदन हाथों हाथ कार्यालय के समय दस पूर्वाह्न छः अपराह्न तक स्वीकार किया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर आप हाथों हाथ भी जमा कर सकते हैं। आपको याद होगा कि ग्रामीण कौशल विकास मिशन जो कोलकाता की तरफ से बहाली का अपडेट निकाला गया था उसमें हाथों हाथ जमा नहीं करना था, क्योंकि वो फ्रॉड था, वो गलत था, उनका कोई भी ऑफिस का एड्रेस नहीं था, वो गलत था। और देखिए इसका ऑफिस का एड्रेस है इसलिए यहाँ पर आपको हाथों हाथ जमा करने के लिए भी इजाज़त दिया जा रहा है। तो आप हाथों हाथ जाकर जमा भी कर सकते हैं और उनका कार्यालय भी देख सकते हैं कि उनका कैसा कार्यालय है, क्या है, सही है गलत, आप पूरा डिटेल में चेक कर सकते हैं। अगर आप लोकल वहाँ के होंगे तो आप जाकर पूरा डिटेल में देख सकते हैं। इस पते में चले जाइए और आप कंफर्म कर लीजिए। तो यही अपडेट छोटा सा निकल कर आया रांची जिला की तरफ से। अगर फॉर्म को भरना चाहते हैं तो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, वहाँ पर आपको मेरा वेबसाइट का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप इसका फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप इसके वेबसाइट में जाकर भी फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही अपडेट दूंगा। आशा करता हूँ सारा डाउट आपका क्लियर हो गया होगा। अगर आपको कुछ सुझाव है तो मेरे कमेंट बॉक्स में आप सवाल कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई करने का जरूर कोशिश करूंगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और ऐसी अपडेट पाने के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आज के लिए इजाज़त चाहूँगा, कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिएगा अपना। Take care, bye.